class 10th Hindi के स्टूडेंट्स के लिए लेकर के आ चुके हैं व्याकरण के सभी क्वेश्चंस। तो वही स्टूडेंट इस वीडियो में बने रहें जो कि व्याकरण में पूरे में से पूरे अंक प्राप्त करना चाहते हैं, यानी कि जो भी आपके त्रैमासिक पेपर में व्याकरण से क्वेश्चन आएंगे इनसे बाहर नहीं जाएंगे। यहाँ पर सभी के आंसर मैं आपको बताऊँगा। और देख सकते हैं कि हम पिछले वीडियोज़, जो आपके पिछले वीडियो हैं सभी दसवीं के, मैं सभी विषयों के important question आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, तो देख लीजिए जाके। हिंदी के भी पिछले वीडियो में अन्य क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं, इसमें व्याकरण पूरी कंप्लीट रहेगी, है ना। तो काव्य की परिभाषा आपकी व्याकरण में पूछी जानी है, रस की परिभाषा, प्रकार, समास, लोकोक्तियाँ, मुहावरे, ये सभी आपका पूछे जाना है। जो अलंकार पूछे जाने हैं, अतिशयोक्ति हो गया, अन्योक्ति, मानवीकरण, पुनरुक्ति, प्रकाश। छंद आपके दो पूछे जाएंगे, दोहा और चौपाई, इनकी परिभाषा सहित उदाहरण देखेंगे, निबंध लेखन रहेगा, है ना। तो इसे सभी कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपका क्या पूछा जाना है, काव्य। तो काव्य की परिभाषा एवं भेद जान लेते हैं। तो आचार्य विश्वनाथ ने काव्य को कहा है, मतलब काव्य की परिभाषा उन्होंने कैसे दी है, रसात्मकम वाक्यम काव्यम। एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा व्याकरण से, बस वीडियो में बने रहिएगा। रसात्मकम वाक्यम काव्यम है, अर्थात रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। यहाँ पे आचार्य विश्वनाथ ने काव्य को रस कहा है, रसात्मकम वाक्यम काव्यम, याद रखेंगे। काव्य के दो भेद मिलते हैं हिंदी साहित्य में, यहाँ पे आपकी टेंथ क्लास के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। आपके सिलेबस में श्रव्य और दृश्य दो काव्य दिए गए हैं। दृश्य काव्य का है लाता क्या है, जैसे हम देखते हैं, है ना, देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं दोनों की परिभाषा डेफिनेशन दी गई है। तो जिस काव्य रचना को हम आँखों से देखते हैं और कानों से सुनते हैं उसे दृश्य काव्य कहते हैं ना। जैसे हम कोई काव्य मतलब कोई रचना सामने देख रहे हैं, अपने आँखों से देख रहे हैं, कानों से सुन रहे हैं, तो उसे दृश्य काव्य कहेंगे। और श्रव्य काव्य क्या कहलाता है, जैसे हम केवल सुन सकते हैं, सुनकर हम रस का आनंद लेते हैं, रस का स्वाद लेते हैं, उसे हम श्रव्य काव्य। श्रव्य का मतलब क्या होता है, सुनना, दृश्य का देखना, बस इतना तो फर्क है दोनों में, याद रखिएगा। आगे देख सकते हैं प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य में अंतर, मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, है ना। तो प्रबंध काव्य में छंद एक कथा सूत्र में पिरोए हुए होते हैं, जबकि मुक्तक काव्य में छंद एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। दो अंतर यहाँ पर बताए गए, दो अंक के क्वेश्चन के रूप में ये पूछा जा सकता है। देख सकते हैं प्रबंध काव्य में किसी एक व्यक्ति के जीवन चरित्र का वर्णन होता है, जबकि मुक्तक काव्य में किसी अनुभूति, कल्पना या भाव का चित्रण होता है, है ना। प्रबंध काव्य में क्या होता है, किसी एक व्यक्ति विशेष का वर्णन किया जाता है, उसके जीवन चरित्र का वर्णन किया जाता है, किसमें, प्रबंध काव्य में। और मुक्तक में क्या होता है, किसी अनुभूति, कल्पना, है ना, इसमें व्यक्ति विशेष से कोई भाव नहीं, मतलब व्यक्ति का कोई चरित्र नहीं बताया जाता। इसमें जो कल्पना हम कर रहे हैं, अपने मन में कल्पना कर रहे हैं या फिर अनुभूति जो हमारे भाव होते हैं उनकी यहाँ पर रचना कर रहे हैं, तो वो आपका मुक्तक मुक्तक काव्य कहा जाएगा। आगे देख सकते हैं महाकाव्य एवं खंड काव्य में अंतर लिखिए।
तो देख सकते हैं महाकाव्य क्या होता है, खंड काव्य क्या होता है। इतना तो आप जानते होंगे, टेंथ में आ गए हैं, नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ कि महाकाव्य की कथावस्तु विस्तृत होती है। परिभाषा कैसे कह सकते हैं महाकाव्य की, कि जिसमें किसी महान व्यक्ति के यानी कि महानायक का संपूर्ण जीवन का यहाँ पर चरित्र चित्रण किया गया उसे महाकाव्य कहते हैं। और जिसमें किसी व्यक्ति के जीवन की किसी आंशिक घटना का वर्णन किया गया उसे खंडकाव्य कह सकते हैं। की परिभाषा इस प्रकार लिख देंगे। यहाँ पे अंतर देख रहे थे हम महाकाव्य और खंडकाव्य में, तो देखेंगे महाकाव्य की कथावस्तु विस्तृत विस्तृत होती है, यानी कि विस्तार पूर्वक होती है, संपूर्ण वर्णन रहता है ना, तो इसे विस्तृत बोलेंगे। जबकि खंडकाव्य की कथावस्तु सीमित रहती है, किसी एक घटना का वर्णन है, छोटी सी एक, मतलब इतना भी छोटा नहीं होता, लेकिन खंडकाव्य यानी कि किसी खंड का वर्णन तो वो सीमित रहती है ना। अगला अंतर क्या रहेगा इसमें, महाकाव्य में अनेक पात्र होते हैं ना, ये बड़ा है, विस्तृत है, पूरे जीवन का वर्णन है किसी व्यक्ति के, तो उसके जो संपर्क में कई लोग आए होंगे तो इसमें अनेक पात्र होते हैं। जबकि खंड काव्य में पात्रों की पात्रों की संख्या जो होती है सीमित रहती है। क्यों? क्योंकि खंड काव्य बड़ा है तो इसके मुकाबले देखा जाए तो खंड काव्य में कम रहती है। महाकाव्य में सभी रसों का समावेश होता है, परंतु खंड काव्य में नहीं। महाकाव्य में हर एक रस का यहाँ पर समावेश किया जाता है, क्योंकि बड़ा होता है और इसे लिखने में होता भी है, क्योंकि लंबा है और इसमें अलग-अलग भाव आएंगे, अलग-अलग भाव प्रकट होंगे हर बार, तो एक जीवन का चित्रण होता है, एक घटना का नहीं है, तो इसमें सब रस आ ही जाएंगे, क्योंकि कितने भाव हमारे मन में आएंगे जीवन भर में, तो ये सभी रसों में समाहित हो जाएगा। महाकाव्य में आठ से अधिक सर्ग होते हैं, परंतु खंडकाव्य में सर्गों की संख्या कम होती है, है ना। ये पॉइंट ज़रूर याद रखिएगा। ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि महाकाव्य में खालिस्तान सर्ग होते हैं, याद रखिएगा कि आठ सर्ग होते हैं महाकाव्य में, कम से कम आठ सर्ग तो होने ही चाहिए। खंडकाव्य में सर्गों की संख्या कम होती है। अगला देखेंगे, महाकाव्य में अनेक छंदों का प्रयोग होता है। अनेक छंद बड़ा है तो होंगे ही, परंतु खंडकाव्य में एक ही छंद का प्रयोग किया जाता है, किसी एक छंद को पकड़ लिया अलग रहे। आगे देख सकते हैं, तीन महाकाव्यों के नाम, रचनाकार, प्रश्न सहित प्रश्न लिखिए। यहाँ पर प्रश्न नहीं, रचना सहित यहाँ पे उसका नाम लिखना है, कवि का नाम लिखना है, रचनाकार का नाम लिखना है, उसकी रचना सहित। देख सकते हैं, रामचरितमानस तुलसीदास ने रची, गोस्वामी तुलसीदास, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी, साकेत मैथिली शरणगुप्त, ये रहेंगे आपके। कामायनी भी याद रख सकते हैं, जयशंकर प्रसाद। महाकाव्य किसे कहा जाता है? महाकाव्य मैं आपको वैसे तो बता ही चुका हूँ, लेकिन देख सकते हैं भव्य काव्यांतर्गत ऐसे दीर्घ प्रबंध को महाकाव्य कहते हैं जिसमें उत्कृष्ट गुण संपन्न व्यक्ति, व्यक्ति मतलब महानायक की घटना प्रधान अखंड जीवन चरित्र का विस्तृत वर्णन किया गया हो। बृहद काव्य होने के कारण इसे महाकाव्य कहते हैं, यानी बड़ा होने के कारण इसे महाकाव्य कहा जाता है। जैसे कि रामचरितमानस, रामचरितमानस है ना, तुलसीदास द्वारा रचित है। आप देख सकते हैं दो खंड काव्यों के नाम लिखिए उनकी रचनाकार सहित, तो ग्रंथि सुमित्रानंदन पंचवटी, मैथिली शरण गुप्त। कुरुक्षेत्र भी याद रख सकते हैं।
रामधारी सिंह दिनकर का। रस के अंगों के नाम लिखिए, स्थायी भाव हो गया, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, ये चार आपके रस होते हैं, है ना। अगला आपका प्रश्न है यहाँ पे, छंद के भेद लिखिए। छंद के कितने भेद हैं? छंद के मुख्य तीन भेद हैं, तो वर्णिक, मात्रिक, मुक्तक। टेंथ क्लास के सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको समझा रहा हूँ। अलंकार देख सकते हैं, अलंकार जो जो आपके पूछे जाने हैं वही इसमें दिए गए हैं और इन्हीं के आंसर रहेंगे। आपके एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएंगे, अलंकार के इसी में से क्वेश्चन आएंगे सब। मैं आपको व्याकरण जो जो बता रहा हूँ इससे बाहर नहीं जाएगी। अलंकार की परिभाषा, वे तत्व जो काव्य की शोभा बढ़ाते हैं अलंकार, शोभा बढ़ाते हैं मतलब जहाँ से सुंदरता बढ़ जाए अलंकार कहलाते हैं। आभूषण, गहना, जो देखिए एक सामान्य स्त्री है वो अगर आभूषण पहन ली तो उसमें सुंदरता बढ़ जाती है। ऐसे ही काव्य में है, अगर काव्य है, साधारण सी लाइन लिखी गई है, अगर उसमें अलंकार का प्रयोग कर लिया जाए तो यहाँ पर उसकी सुंदरता बढ़ जाती है। अलंकार का अर्थ क्या होता है? गहना, आभूषण, है ना। तो इसका यूज़ कर लिया जाए तो यहाँ पर काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है, काव्य की शोभा बढ़ जाती है, तो वही अलंकार कहलाते हैं। देख सकते हैं अलंकार के भेद कितने होते हैं, ये प्रकार मुख्य होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार, इनके से ही सब बच्चे हैं, है ना। ये आपकी अतिशयोक्ति हो गया, अतिशयोक्ति हो गया, अन्योक्ति हो गया, मानवीकरण हो गया, संदेह हो गया। संदेह हालांकि आपके में है नहीं, वो सब इनसे ही निकले हुए हैं। देख सकते हैं अतिशयोक्ति अलंकार की परिभाषा उदाहरण से। अतिशयोक्ति क्या है? काव्य में जहाँ पर किसी वस्तु या व्यक्ति का स्वाभाविकता से अधिक बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। यहाँ पे उदाहरण दिया, देखो मैं देखो दो दो मेघ बरसते, मैं प्यासी की प्यासी। ये कितना बड़ा चढ़ाकर वर्णन, बढ़ा चढ़ाकर, बस इतना याद रखिए, अतिशयोक्ति अति हो रही भैया बहुत चीज़ की, बढ़ा चढ़ाकर वर्णन हो रहा है। एक वो भी याद रख सकते हैं इसका उदाहरण, राणा राणा ने सोचा इस पर, तब तक चेतक था उस पर, इस प्रकार से कुछ है, आप याद कर लेंगे उसे नकल करके, है ना। पड़ी अचानक नदी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पर, तब तक चेतक था उस पर। राणा का जो, महाराणा प्रताप का जो घोड़ा था उसका नाम चेतक था, है ना, याद रखेंगे, इसके लिए काम करेगा आपका। अन्योक्ति अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित दीजिए, तो अन्योक्ति अलंकार की परिभाषा क्या रहेगी? काव्य में जहाँ पर अप्रस्तुत कथन के द्वारा प्रस्तुत का बोध हो वहाँ अन्योक्ति अलंकार होता है। अप्रस्तुत के द्वारा प्रस्तुत का बोध हो, है ना। तो उदाहरण समझेंगे, माली आवत देख कर कलियन करी पुकार, फूले फूले चुन लिए काल ही हमारी बार, है ना। तो काल कलियां, जो कलियां हैं, माली को आवत देख करके कह रही हैं कि फूली फूली जो थे वो चुन लिए, कल हमारी बारी है, कल हम खिल जाएंगे तो हमें तोड़ लेंगे। इसका कहना क्या है, इसके अकॉर्डिंग इससे जो कहा जा रहा है, ये तो मैं आपको अर्थ बता रहा हूँ एक टाइप से समझने के लिए, लेकिन इसके अंदर की जो बात है वो समझेंगे। जो कलियां हैं, युवक और युक्त उदाहरण, जो कलियां हैं कह रही हैं, कलियाँ हैं मतलब आप हैं कली। माली उदाहरण में माली हैं। काल और फूले फूले हैं, जो फूले फूले वृद्धजन हैं वो टूट चुके हैं, मतलब उनकी जीवन निकल चुका है, फूले हैं वृद्धजन। अतः यहाँ पर अन्योक्ति अलंकार है, ये रहेगा आपका अन्योक्ति अलंकार का उदाहरण। मानवीकरण अलंकार देख पा रहे होंगे नीचे, मानवीकरण अलंकार की परिभाषा उदाहरण से दीजिए। देख सकते हैं मानवीकरण अलंकार को जब प्राकृतिक वस्तुओं जैसे पेड़ पौधे हो गए, बादल हो गए आदि में मानवीय भावना को वर्णन हो। जैसे कई कवियों ने रचनाएं लिखी हैं, काले काले मेघा है ना, बादलों को यहाँ पे उनमें मानवीय भावनाओं का जो वर्णन किया जा रहा है, कैसे कि इस जैसे मेघा बरस रहे हैं, आँखों से मेघा जैसे बरस रहे हैं, ऐसी भावनाओं का वर्णन कर दिया है ना, तो अलग ही बात हो जाती है। यानी निर्जीव चीज़ों में सजीव होना दर्शाया जाए। वहाँ पर जो मानव के भाव हैं वो प्राकृतिक वस्तुएँ हो गई या निर्जीव वस्तुएँ हो गई, इनमें दर्शाए जाएँ, है ना, तो उसे मानवीकरण अलंकार कहते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फूले हंसें कलियाँ मुस्काई, है ना, फूल हंसें कलियाँ मुस्काई, तो ये रहेगा आपका इसका उदाहरण। इसमें देखिए, देख सकते हैं कि इसमें कैसे दर्शाया जा रहा है मानव की जो भाव है, हंसना एक भाव है, इसे फूल और कलियों में यहाँ पे दर्शाया जा रहा है मुस्कुराना। देख सकते हैं पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार की परिभाषा उदाहरण से दीजिए। जिस काव्य में क्रमशः शब्दों की आवृत्ति एक समान होती है किंतु अर्थ की भिन्नता नहीं होती है, उसे पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहते हैं। ये तो भी हो, वह हो गया। जैसे कहते हैं ना यमक अलंकार में होता है कि काव्य की एक वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है लेकिन उसका अर्थ अलग अलग होता है, लेकिन इसमें भिन्न अर्थ भिन्न नहीं होता है। काव्य में क्रमशः शब्दों की आवृत्ति हो रही है, इसमें शब्द याद रखिए, शब्दों की आवृत्ति एक समान हो लेकिन अर्थ में की भिन्नता नहीं होती, अर्थ नहीं अलग अलग होता, शब्द की आवृत्ति हो रही है लेकिन अर्थ उनका अलग अलग नहीं है, उसे पुनरुक्ति प्रकाश कहते हैं। लिखन बैठ जाकी सभी गही गही गरब गरूर, ये रहेगा इसका उदाहरण, कंप्लीट कर लेंगे। आगे देख सकते हैं रस, तो रस जो भी आपके टॉपिक रहेंगे, रस से जो भी क्वेश्चन बनेंगे वो सभी देख लेते हैं। रस की परिभाषा, तो किसी काव्य को पढ़ने सुनने अथवा देखने में पाठक से होता है अथवा दर्शक को जो आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। ये परिभाषा रहेगी, जहाँ पे आपको मज़ा आए पढ़ने सुनने देखने में, वो रस है, सीधी बात, आनंद है। रस के चार अंग होते हैं, पहले ही बता चुका हूँ, इन्हें अंदर से भी देख लेंगे। स्थायी भाव, बस इतना याद रखना कि चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, संचारी भाव, विभाव, विभाव और दो प्रकार के विभाव होते हैं, आलम्बन, उद्दीपन। तो ये बात ये आपके पूछे नहीं जाएंगे कि विभाव के प्रकार लिखिए कि विभाव की परिभाषा लिखिए, नहीं, आपको बस ऊपर से याद रखना है कि रस के चार ये अंग होते हैं, संचारी भाव, स्थायी विभाव, अनुभाव, बस ये याद रखिएगा। सभी रसों के स्थायी भाव आपको याद होने चाहिए। श्रृंगार का रति, करुण का शोक, हास्य का हास्य, वीर का उत्साह, तो ये सभी की याद कर लेंगे। यहाँ पे वात्सल्य दस बारह से आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, श्रृंगार रस की परिभाषा उदाहरण से लिखिए।
तो श्रृंगार रस की परिभाषा तो मैं आपको बता देता हूँ कि सहृदय के हृदय में रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो वह श्रृंगार रस का रूप ग्रहण कर लेता है है ना। तो इसी प्रकार से आप सभी रसों की परिभाषा बना सकते हैं। जैसा कि मैंने एक पिछला रस का वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने सभी रसों की परिभाषा यही बताई थी और ये मान्य है है ना, बोर्ड द्वारा दी गई है, कोई बच्चे इसे गलत नहीं ठहरा सकते, आपके एक भी अंक नहीं कटेंगे या यहाँ पे दिए से लगते हैं तो, है ना। आपको केवल रस के स्थायी भाव का नाम चेंज करना है और यहाँ पर रस का बस। सहृदय के हृदय में रति, रति की जगह आप यहाँ पे क्रोध का रौद्र कर देंगे, वत्सल वात्सल्य का कर देंगे, तो यहाँ पे वत्सल कर देंगे। जैसे हृदय के हृदय में वत्सल नामक स्थायी भाव का जब विवाह अनुभव और संचार भाव के साथ संयोग होता है तो वहाँ पर वत्सल रस होता है। बस आपकी अन्य रस की परिभाषा सभी की ऐसी बना सकते हैं। बस ये जो है क्या कहलाता है, स्थायी भाव। स्थायी भाव को यहाँ पर पटक दीजिए और यहाँ पर रस का नाम हो गया। आगे देख सकते हैं श्रृंगार रस का उदाहरण दिखा हुआ है। राम को रूप निहारती जानकी कंकण के नग की परिछाई आते सबे सुधि भूलेगी कर टेक रही पलटारत नहीं, ये रहेगा इसका उदाहरण। संयोग श्रृंगार का रहेगा इसके अकॉर्डिंग, है ना। करुण रस, राम राम कही राम कही राम राम कही राम, तन पर हरि रघुबर बिरह राहु गए असुर धाम। करुण रस का उदाहरण रहेगा। आगे देख सकते हैं, कहा बंदरिया ने बंदर से चलो नहाने गंगा, बच्चों को छोड़ो घर पर होने दो हुड़दंगा। हास्य रस, हँसी आ रही है, हास्य रस। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी। इसके अकॉर्डिंग अन्य उदाहरण भी याद कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि वह वाला आपने सुना ही होगा कि जब जाती है बारात किसी की सज धज कर मन करता धक्का दे दूल्हा, दूल्हे को जा बैठूं घोड़े पर। इस प्रकार से कुछ है तो आप उसे भी कंप्लीट कर सकते हैं। अन्य जो भी आपको जिसमें हँसी आ रही है, हास्य रस है। अगला रहेगा वीर रस का उदाहरण। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रौद्र रस का उदाहरण रहेगा, अर्जुन क्रोध से जलने लगे, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, सब शोक अपना भूल कर करतल युगल मलने लगे, संसार दिखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े, करते हुए घोषणा हो गई और कर खड़े। तो देख सकते हैं सभी रसों के उदाहरण आपको बताए गए हैं। भयानक का रहेगा, एक और अजगर ही लखी एक और मृगराय, विकल बटोही बीच ही परे मूर्छा खाए। डर लग रहा है यहाँ पे, भय है। अद्भुत रस, बिनु पग चले सुने बिनु कान। अद्भुत विस्मय लग रहा है, आश्चर्यचकित हो रहा है, है ना, आश्चर्य हो रहा है। बिनु पग, बिनु पैरों के चल रहा है, बिना पैरों कानों के सुन रहा है, आश्चर्य है कि नहीं। कर बिनु कर्म करें विधुनाना, आनंद रहित सकल रस होगी, बिनु बानी बकता बड़ जोगी, है ना। वात्सल्य रस की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट। जसोदा हरि पाल ने झुला में वात्सल्य रस के आपसे आपका उदाहरण रहेगा। इसका परिभाषा क्या लगते हैं, जहाँ बच्चों की आनंदमयी क्रीड़ा क्रीड़ाओं का या बातों का वर्णन हो वहाँ पर वात्सल्य रस होता है। इसकी परिभाषा ऐसे भी दे सकते हैं वैसे भी दे सकते हैं, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ। जसोदा हरि पालने झुला में ये रहेगा इसका उदाहरण। छंद, छंद जो जो आपके दो छंद पूछे जाने हैं आपके में से, चौपाई और दोहा। तो इन दोनों की परिभाषा देखेंगे उदाहरण से देख सकते हैं। माता राजभान सलगा आपको याद रखना है, ये रहेगा इनके गण जो होते हैं इसके, उन्हें याद करने के लिए बनाया गया एक सूत्र है, छंद सूत्र से कहा जाता है, गण सूत्र होता है, इसे याद करने या से यम यमाता, ये पार्ट में बटा हुआ है, यमाता, राजभान और सलगा, है ना। ऐसे आपको याद करने, इससे आपके पूछे नहीं जाएंगे कि इनके अंग लिखिए अलग अलग प्रकार से, ऐसे नहीं। आपके प्रमुख दो छंद जो हैं चौपाई और दोहा, ये रहेंगे आपके इस पोर्शन में। चौपाई छंद की परिभाषा यहाँ पर देख लेंगे उदाहरण से। चौपाई मात्रिक समछंद का एक भेद है, प्राकृत तथा अपभ्रंश के, इसमें सीधी बात है चौपाई छंद में सोलह मात्राएं होती हैं, याद रखिएगा। और गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में चौपाई छंद का बहुत अच्छा निर्वाह किया। चौपाई में चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, अंत में गुरु होता है। बस इतनी सी परिभाषा आपको लिख देनी है, चल जाएगी आपकी। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। जो जो आपकी रामायण की जितनी चौपाई हैं कोई भी आप लिख सकते हैं, आपकी मान्य रहेगी। दोहा की परिभाषा आपको लिखनी है तो देख सकते हैं आपकी हनुमान चालीसा पूरी दोहा से बनी हुई है, तो आप किसी भी एक दोहे को लिख सकते हैं और और भी कोई दोहा याद रख सकते हैं। रहीम के हो गए, कबीर के हो गए, कबीर के नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं दोहा छंद में पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ये रोला का उल्टा होता है, है ना। रोला आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, तो रोला में इसके अपोजिट होता है, लेकिन आपको यहाँ पर दोहा याद रखना है बस। तीसरे और तीसरे, पहले और तीसरे, पहला और तीसरा, जैसे ये पहला हो गया और ये तीसरा हो गया आपका, है ना। इसमें इन दोनों में क्या होती हैं, तेरह तेरह मात्राएं आप गिन भी सकते हैं। और दूसरे और चौथे चरण में क्या होता है, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो इसे याद रखेंगे। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनउँ रघुवर विमल जस जो दायक फलचार। ये रहेगा आपका उदाहरण। रहीमन पानी राखिए, इस प्रकार से रहेगा। देख सकते हैं मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर। मुहावरा किसे कहते हैं, लोकोक्ति किसे कहते हैं। जब कोई वाक्यांश सामान्य अर्थ से जोड़कर को जोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करता है। मुहावरा को देख लेंगे, अंग टूटना, अंगारों पर पैर रखना। साहित्य में प्रचलित वह वाक्यांश जो स्वयं एक पूर्ण वाक्य है लोकोक्ति कहलाता है। धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर रहेगा आपका, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, याद कर लेंगे। देख सकते हैं निबंध की परिभाषा लिखिए। बाबू गुलाब राय ने निबंध को क्या कहा है? निबंध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन किया गया हो। कैसे? एक विशेष निजीपन, स्वच्छंदता, सौष्ठव और सजीवता के साथ, उसकी आवश्यक संगति और संबद्धता के साथ। किसी विषय, एक विषय को पकड़ के उस पर स्वच्छंदता, सौष्ठव और सजीवता तथा आवश्यक संगति और संबद्धता के साथ उसका वर्णन करें तो वो एक निबंध है, है ना। गद्य रचना होती है निबंध। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने एक सरल सी छोटी सी परिभाषा दी है, यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। बस खत्म। निबंध के कितने चार अंग होते हैं।
अंग आपके में पूछे गए हैं निबंध के ना, शीर्षक, प्रस्तावना, प्रस्ताव, उपसंहार, अंग प्रमुख जो आपके होने चाहिए निबंध के रूप में। निबंध के जो प्रकार होते हैं, चार प्रकार होते हैं, वर्णनात्मक, विवरणात्मक, भावात्मक, साहित्यिक, आलोचनात्मक। देख सकते हैं निबंध लेखन की विशेषताएं लिखी हुई हैं। कसावट होती है, प्रभावशाली भाषा, विषयानुकूलता होनी चाहिए, विराम चिन्हों का समुचित उपयोग होना चाहिए, विचार बिखरे ना हो, चयनित विषय पर चिंतन मनन करें, ऐसे नहीं कि लिखते लिखते लिखने लगे, नहीं, चिंतन मनन करके उस पर विचार किया जाए और लिखा जाए, उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। जैसे कि इसमें नियम बताए गए हैं, निबंध के विचार और भाषा दोनों में एक कसावट का गुण होना चाहिए, उद्धरणों की भाषा ना बदली जाए। तो ये रहेगा आपका सभी व्याकरण के जो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, हम सभी कंप्लीट करवा चुके हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पिछले जो आपके अन्य सब्जेक्ट्स के वीडियो हैं, हिंदी का ही एक वीडियो है जिसमें आपको अन्य क्वेश्चन आंसर बताए गए हैं आपके गद्य खंड और पद्य खंड से रिलेटेड, तो वो कंप्लीट कर लीजिए जा करके। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।